The Tiger King by Kalki.
What's up guys, welcome back to GrandAcad and I hope you enjoy this video. प्रतिबांधापुरम के महाराजा को टाइगर किंग के नाम से जाना जाता था। जब वो पैदा हुए थे तो एस्ट्रोलॉजर्स ने प्रिडिक्ट किया था कि बड़े होने पर वो वॉरियर ऑफ वॉरियर्स और हीरो ऑफ हीरोज बनेंगे, लेकिन एक दिन उनकी मौत जरूर होगी। अचानक से महाराजा, जो उस टाइम सिर्फ दस दिन के बच्चे थे, उन्होंने बोलना शुरू कर दिया। उन्होंने बोला कि जो भी पैदा होता है वो एक दिन तो जरूर मरेगा, इसमें प्रिडिक्शन की क्या बात है। इंस्टेड वो अपना मैनर या फिर रीजन ऑफ डेथ जानना चाहते थे। चीफ एस्ट्रोलॉजर को ये इनक्रेडिबल लगा कि एक दस दिन का बच्चा सिर्फ बोल ही नहीं लेकिन अच्छे और इंटेलिजेंट क्वेश्चंस भी पूछ सकता है। चीफ एस्ट्रोलॉजर ने उन्हें बताया that because he was born in the hour of the bull, उनकी डेथ का रीजन एक टाइगर होगा। इसको सुनने के बाद वो डरे नहीं, इंस्टेड उन्होंने सारे टाइगर्स को वॉर्न कर दिया। क्राउन प्रिंस बड़े होने के साथ-साथ टॉलर और स्ट्रॉन्गर बनते रहे। बाकी सारे इंडियन प्रिंसेस की तरह उनकी अपब्रिंगिंग के बारे में सब कुछ इंग्लिश था। वो सिर्फ इंग्लिश फिल्म्स देखते थे, उनकी नैनी इंग्लिश थी, उन्हें इंग्लिश में ट्यूटर किया गया था बाय एन इंग्लिशमैन, और वो एक इंग्लिश काउ का मिल्क पीते थे। जब वो बीस साल के हुए तो उन्हें किंग बना दिया गया। किंगडम में लोगों ने एस्ट्रोलॉजर की प्रिडिक्शन के बारे में बात करनी शुरू कर दी और धीरे-धीरे वो प्रिडिक्शन महाराजा को पता चली। प्रतिबांधापुरम में बहुत सारे फॉरेस्ट थे जिनमें टाइगर्स रहते थे। महाराजा ने जाकर अपना फर्स्ट टाइगर मार दिया। उन्होंने स्टेट एस्ट्रोलॉजर को बुलाया और उन्हें वो डेड बॉडी दिखाई। एस्ट्रोलॉजर ने महाराजा को बताया कि वो प्रोफेसी सही है कि इसी तरह वो 99 टाइगर्स को तो जरूर मार लेंगे, लेकिन 100 टाइगर को नहीं। अगर महाराजा 100 टाइगर को मार देते हैं तो एस्ट्रोलॉजर ने प्रॉमिस किया कि वो अपनी एस्ट्रोलॉजी की सारी बुक्स को जला देंगे, अपना टफ टफ हेयर काट देंगे और एक इंश्योरेंस एजेंट बन जाएंगे। फिर महाराजा ने एक ऑर्डर पास किया कि उनके सिवाय कोई भी टाइगर्स को हंट नहीं कर सकता और अगर कोई एक स्टोन भी किसी टाइगर पे थ्रो करता है तो उसकी प्रॉपर्टी और पैसे सीज कर दिए जाएंगे। महाराजा ने कहा कि वो स्टेट मैटर्स से तभी डील करेंगे जब वो हंड्रेड टाइगर्स को सक्सेसफुली मार देंगे।
इस क्वेस्ट में महाराजा ने काफी डिफिकल्टीज फेस करी। कभी उन्हें टाइगर्स को अपने हाथों से लड़ना पड़ता था, कभी उनकी बुलेट मिस हो जाती थी, लेकिन हर बार अंत में वो ही जीतते थे। एक बार एक ब्रिटिश ऑफिसर प्रतिबांधापुरम में आए। उन्हें टाइगर्स हंट करने के बाद फोटो खिंचवाने का बहुत शौक था। तब भी महाराजा ने उन्हें यह करने से मना कर दिया। उनके सेक्रेटरी ने फिर एक मैसेज भेजा कि महाराजा खुद उस टाइगर को मार सकते हैं। वो ब्रिटिश ऑफिसर को तो सिर्फ फोटो से ही मतलब था। फिर भी the king did not relent. उनको लगा कि अगर वो इसे अलाउ कर देते तो और ऑफिसर्स आके यही चीज रिक्वेस्ट करते। But now he was in danger of losing his kingdom. अपने दीवान से डिस्कस करके उन्होंने 50 डायमंड रिंग्स ऑफिसर की वाइफ के लिए भेज दी। उनको लगा था कि वो एक दो रिंग्स लेके बाकी वापस भेज देंगी। इंस्टेड उन्होंने सारी रिंग्स रख ली और एक थैंक यू नोट भेज दिया। इससे महाराजा के 3 लाख रुपए तो चले गए, लेकिन उनका किंगडम बच गया। 10 साल में ही महाराजा ने 70 टाइगर्स मार दिए थे, जिसकी वजह से उनके स्टेट में टाइगर्स एक्सटिंक्ट होने लगे। उन्होंने अपने दीवान को उनके लिए एक ब्राइड ढूंढने के लिए बोला जिनके स्टेट में एक लार्ज टाइगर पॉपुलेशन हो। इस मैरिज की वजह से जब भी वो अपने फादर इन लॉ को विजिट करने जाते थे, वो 5 टू 6 टाइगर्स मार देते थे। इस तरीके से महाराजा ने 99 टाइगर्स को मार डाला था। अब उनके फादर इन लॉ के किंगडम में भी टाइगर्स नहीं बचे थे। महाराजा को अब सिर्फ एक ही टाइगर मारना था ताकि उनके फियर्स और एंग्जाइटीज खत्म हो जाएं। लेकिन उन्हें वो एक लास्ट टाइगर मिल ही नहीं रहा था। फिर एकदम एक खबर आई कि एक नियर बाय हिल साइड विलेज में से शीप डिसअपियर हो रही थी, जो सिर्फ एक टाइगर का ही काम हो सकता था। इस न्यूज की एक्साइटमेंट में महाराजा ने उस विलेज के रेजिडेंट्स के लिए एक 3 ईयर टैक्स एग्जेम्पशन अनाउंस कर दी, लेकिन उनको वो टाइगर मिला ही नहीं। He refused to leave the forest till the tiger was found. वो बहुत फ्यूरियस होने लगे और उन्होंने लैंड टैक्सेस अब डबल कर दिए। जब दीवान ने इसके अगेंस्ट एडवाइस किया, ये बोलकर कि लोग डिसकंटेंट हो जाएंगे and that their state would fall prey to the Indian National Congress, तो उन्होंने दीवान को रिजाइन करने के लिए बोल दिया। दीवान ने मद्रास के पीपल्स पार्क से एक टाइगर ऑर्डर किया था और अपने हाउस में छुपाया हुआ था। अपने आप को बचाने के लिए एट मिडनाइट दीवान ने और उनकी वाइफ ने उस टाइगर को कार में रखा और वो उस टाइगर को उस फॉरेस्ट में ले गए जहां पर महाराजा थे।
अगले दिन वो टाइगर महाराजा को दिख गया और फिर एम लेकर महाराजा ने उस टाइगर को शूट कर दिया। टाइगर फिर एक क्रम्पल्ड हीप में गिर गया। महाराजा बहुत ज्यादा खुश हुए और उन्होंने ऑर्डर करा कि वो टाइगर एक ग्रैंड प्रोसेशन में उनके कैपिटल में आए। जब महाराजा वहां से चले गए, हंटर्स ने नोटिस करा कि वो टाइगर अभी भी जिंदा था। The tiger had simply fainted because of the shock of the bullet whizzing past him. Hunters को लगा कि अगर वो इस चीज के बारे में महाराजा को बता देते हैं तो उनकी जॉब जा सकती है। इसकी वजह से एक हंटर ने उस टाइगर को खुद ही गोली से मार दिया। किंग के ऑर्डर पे the tiger was taken in procession and buried. थोड़े दिन बाद महाराजा के बेटे का तीसरा बर्थडे था और वो चाहते थे कि वो अपने बच्चे को कुछ अच्छा गिफ्ट करें, तो वो शॉपिंग सेंटर चले गए। उन्होंने एक वुडन टाइगर लेने का डिसीजन लिया। उसकी कॉस्ट टू अन्नाज एंड वन क्वार्टर थी, लेकिन शॉपकीपर जानता था कि अगर वो इतना लो प्राइस कोट करेगा तो उसे पनिशमेंट मिल सकती थी under the rules of the emergency. तो उसने थ्री हंड्रेड रुपीज का कोट करा। The king instead took it away saying, let this be your offering to the crown prince on his birthday. घर जाकर महाराजा और उनके बेटे ने इस टाइगर के साथ खेला। ये टाइगर एक अनस्किल्ड कारपेंटर ने कार्व किया था and tiny slivers of wood stood up like quills all over it. उनमें से एक ने महाराजा के राइट हैंड को पियर्स कर दिया। उन्होंने फिर झट से उस नीडल को निकाला। अगले दिन उनके राइट हैंड में एक इंफेक्शन डेवलप हो गई और चार दिन के अंदर अंदर वो एक सोर बन चुकी थी जो उनके पूरे राइट आर्म में फैल चुकी थी। मद्रास से सर्जन्स बुलाए गए और उन्होंने किंग के ऊपर ऑपरेट करा, लेकिन वो उन्हें बचा नहीं पाए और महाराजा मर गए। इस तरीके से द हंड्रेड टाइगर ने महाराजा को मारकर अपना रिवेंज ले लिया। प्रैक्टिस के लिए आप इस क्वेश्चन का आंसर वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखिए and don't forget to check out the rest of class 12 English animated videos by GrandAcad. Follow our Instagram, join our Telegram, links in the description, and till next time, keep winning, you champions.